हेलो डियर लर्नर्स, आज तब हम पढ़ेंगे tense के बारे में। जैसे tense का जो वीडियो है मेरा पुराना वाला, उसमें थोड़ा सा शोर शराबा ज़्यादा है, तो हमने सोचा क्यों ना इस शांत माहौल में बवाल मचा दिया जाए tense का वीडियो डाल करके, ठीक है। हाँ, तो इसीलिए बाबू आ गए हम फिर से, ठीक है। तो tense, what is tense? तो शांति के माहौल में थोड़ा ध्यान से पढ़िए। और ये वीडियो इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि बोर्ड नज़दीक है, बोर्ड में पेपर देना है, क्वेश्चन आंसर रटे होंगे तो भला हो जाएगा, नहीं रटे हैं तो और भी भला है। क्यों? क्योंकि आज हम जब tense पढ़ लेंगे ना, तो tense को ध्यान में रख करके अगर आप कहानी याद हो तो उस कहानी को आधार मान करके हम उसका क्वेश्चन आंसर बना सकते हैं, चाहे शॉर्ट आंसर हो, चाहे लॉन्ग आंसर हो, चाहे हाई स्कूल के लिए हो, चाहे इंटरमीडिएट के लिए हो, या एस्से हो, आर्टिकल हो, कुछ भी लिखना हो। If you have the idea you can write your own thoughts by using क्या चीज़? Tense. Tense का प्रयोग करके आप उस आइडियाज़ को, उस थॉट्स को लिख सकते हैं और बहुत ही हेल्प करेगा आपका, ठीक। तो ध्यान से, tense क्या होता है? It is a verb form. It is a verb form which refers specific point in time. ध्यान से देखिएगा, तो वर्ब क्या होता है, tense क्या होता है? एक वर्ब का रूप होता है। It is a verb form जो क्या दर्शाता है? समय के विशेष बिंदु को <coughs> दर्शाता है, ठीक। तो अगर हिंदी में हम tense की परिभाषा कहें तो ये भी कह सकते हैं कि टाइम के साथ साथ, समय के साथ साथ जब वर्ब का रूप चेंज हो जाए, बदल जाए, तो उसी को हम क्या कहते हैं? Tense कहते हैं, ठीक। तो अब इसमें आ जाते हैं टाइम। सबसे पहले दो पॉइंट है इसमें। टाइम, टाइम क्या होता है? तो ध्यान से देखेंगे, सबको पता है, ठीक है। टाइम में क्या क्या आते हैं? प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर, ठीक। प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। प्रेजेंट tense की पहचान ध्यान से, प्रेजेंट का मतलब होता है वर्तमान, जो चल रहा है, ठीक, पास्ट का मतलब होता है भूत, जो बीत गया है। फ्यूचर का मतलब हो गया भविष्य, जो होने वाला है। ठीक है, तो ये अगर हमको क्वेश्चन आंसर लिखना है और कहाँ जो प्रश्न है वो पास्ट में पूछ रहा है तो हम आंसर भी पास्ट में लिखेंगे। अगर प्रश्न प्रेजेंट में पूछ रहा है तो प्रेजेंट में लिखेंगे। ठीक, फ्यूचर में तो ऐसे आता नहीं है। ठीक है, तो ज़्यादातर चीज़ें प्रेजेंट और पास्ट पे ही बेस्ड होगा। तो सबसे पहले हम प्रेजेंट और पास्ट पे ही फोकस करेंगे। क्यों? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्वेश्चन आंसर लिखने के लिए। बोर्ड में बहुत हेल्प करेगा। तो थोड़ा सा ये वीडियो लंबा जाएगा और आप लोग ध्यान से लास्ट तक देखेंगे ताकि कोई भी डाउट न बचे लास्ट तक। ठीक, तो प्रेजेंट में अगर हम ट्रांसलेशन की बात करें तो प्रेजेंट में पहचान होती है है, हैं, हो और हूँ। ठीक है, भविष्य की पहचान होती है गा, गे, गी। और पास्ट में इन दोनों को अगर हम याद कर लें तो बाकी जो भी बचेगा वो सब क्या हो जाएगा, पास्ट Tense. यानी कि है, हैं, हो, हूँ, जिस Tense में आएगा वो प्रेजेंट हो जाएगा और गा, गे, गी जिसमें आएगा वो पास्ट हो जाए, फ्यूचर हो जाएगा, और बाकी जो बच गया वो सब पास्ट में चला गया। ठीक, तो ये हो गया टाइम। अब आते हैं वर्ब। ठीक है, हाँ, तो वर्ब क्या होता है? ठीक, और हाँ, ये जो बताने जा रहे हैं ना, ये बहुत पुराने वाले वीडियो में भी नहीं है, तो जान लो बवाल मचने जा रहा है Tense से रिलेटेड। किसी से भी, ठीक, कहीं पे भी तुम ढूंढना, अगर यूट्यूब पे ये कंटेंट मिल गया तो फिर बोलना। ठीक, तो ध्यान से, वर्ब क्या होता है ध्यान से देखोगे सभी लोग। वर्ब क्या होता है? वर्ब क्या होता है? एक शब्द होता है जो क्या करता है, कार्य, एक्शन और स्टेट। क्या करता है? एक्शन और स्टेट को दर्शाता है। ठीक है, स्टेट का मतलब हो गया अवस्था और एक्शन का मतलब हो गया कार्य। ठीक है, तो वर्ब क्या हो गया? वर्ब एक शब्द हो गया जो एक्शन और स्टेट को दर्शाता है। कार्य और अवस्था को दर्शाने वाले शब्द को ही क्या कहते हैं? वर्ब कहते हैं। तो वर्ब हो गया, हमको तो वर्ब फॉर्म जानना था। तो वर्ब फॉर्म क्या होते हैं? Verb form. अब बच्चों से पूछा जाए कि वर्ब के रूप कितने होते हैं तो बहुत सारा कंफ्यूजन है। कुछ लोग 3 कहते हैं, कुछ लोग 5 कहते हैं। ठीक है, वर्ब V4 V5 पता नहीं क्या क्या। लेकिन अगर ध्यान से देखेंगे तो मुख्य रूप से, ठीक है, वर्ब के कितने रूप होते हैं? 3, फर्स्ट फॉर्म, सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म। जैसे गो, वेंट, गॉन।
कम, केम, कम। अब कुछ लोग इसको कहते हैं V4। V4 का मतलब क्या हो गया? गोइंग। V5 मतलब गोज, कमिंग और कम्स। अब ध्यान से देखिए, ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है ना, इसको हम क्या कहते हैं? बेस फॉर्म भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Base form. क्यों? क्योंकि अगर हम इसको वर्ब के फर्स्ट फॉर्म को ही बेस मान लें, ठीक है, उसमें ING जोड़ दें तो फोर्थ फॉर्म बन जाएगा, S या ES जोड़ दें तो फिफ्थ फॉर्म बन जाएगा, ठीक है। तो वर्ब का ये जो चौथा और पांचवा रूप है, इसको हम क्या कर सकते हैं? वर्ब के फर्स्ट फॉर्म से बना सकते हैं। क्या कर सकते हैं? वर्ब के फर्स्ट फॉर्म से बना सकते हैं। तो इसको हमें रटने की ज़रूरत नहीं है। तो मुख्य रूप से हमको किसको रटना है या याद करना है, तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म को, सेकेंड फॉर्म को और थर्ड फॉर्म, यही बाबू तीन याद कर लो, बहुत है, ठीक है। और ये भी बहुत ज़्यादा है, तो इसी पर फोकस करना, फर्स्ट फॉर्म, सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म। तो जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है वही बेस फॉर्म भी होता है, ठीक। अब इस पर थोड़ा सा हम इलेबोरेट कर दें, थोड़ा सा ज़्यादा, ठीक है। तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में ये तो समझ में आ गया होगा कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म को या बेस फॉर्म को ही आधार मान करके फर्स्ट फॉर्म को ही बेस फॉर्म कहते हैं, और बेस फॉर्म से, ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, वर्ब का फोर्थ फॉर्म और फिफ्थ फॉर्म बना सकते हैं। तो इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हमने कहा कि जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होते हैं उसी को बेस फॉर्म कहते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ वर्ब ऐसे हैं जिनका बेस फॉर्म और फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, अलग अलग होता है, ठीक है, सेकेंड फॉर्म भी, थर्ड फॉर्म भी, ठीक। तो ध्यान से, बेस फॉर्म क्या हो गया? बी। फर्स्ट फॉर्म क्या हो गया? Is, am, are. Second form क्या हो गया? वाज, वर। थर्ड फॉर्म क्या हो गया? बीन, ठीक। अब सेकेंड जो दूसरा रूप है वह है डू और एक रूप है हैव। तो बी, do और हैव तीन रूप को छोड़ दिया जाए तो ठीक है, बाकी सबके जो बेस फॉर्म होते हैं और फर्स्ट फॉर्म सेम ही होते हैं, लेकिन इनके अलग अलग होते हैं। जैसे डू का फर्स्ट फॉर्म क्या हो गया? डू और डज। Have का फर्स्ट फॉर्म हैज और have, second form had, third form भी हैड, Do का सेकेंड फॉर्म did और थर्ड फॉर्म डन। ठीक, तो ये जो हैं सबसे इम्पॉर्टेंट वर्ब के रूप हैं जो हर एक बच्चे को आना चाहिए। तो इसको थोड़ा सा स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको रट लीजिएगा, बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि इसको हम अभी आगे एक्सप्लेन कर रहे हैं। ठीक है, ध्यान से, ये जो वर्ब हैं ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और इसका रूप आपको आना चाहिए, बी का रूप और हैव का रूप। तो जितने भी बच्चे देख रहे हैं तो गौर करेंगे कि बी का रूप फर्स्ट फॉर्म क्या होता है, is am are, second form क्या होता है वॉज और थर्ड फॉर्म क्या होता है बीन। Have का first form has have, second form had और थर्ड फॉर्म भी हैड होता है। तो अगर हम पूछें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म कहाँ लगता है, तो सबको पता होना चाहिए किस Tense में, प्रेजेंट में। सेकेंड फॉर्म कहाँ लगता है तो पास्ट में। थर्ड फॉर्म कहाँ लगता है तो क्या बताएंगे, परफेक्ट एंड पैसिव वॉइस। कहाँ लगता है, perfect tense and passive voice. ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान से इसको क्या करना है, नोट्स बना लीजिए इसके। ठीक, और हाँ ध्यान से, हमने कहा ना कि इसके नोट्स बना लेने हैं, क्योंकि बाबू ये चीज़ दोबारा नहीं मिलेगा आपको, कोशिश कर लीजिएगा, ढूंढ लीजिएगा। ठीक है, तो ये चीज़ अगर इस चीज़ को नहीं समझ में आया तो बाबू हम आगे जो भी पढ़ाएंगे वो क्या हो जाएगा, बाउंसर चला जाएगा। ठीक, तो समझ लेना कि शोएब अख्तर की स्पीड से जाएगा तो 160 प्लस, तो कंफ्यूज हो जाओगे, कोई मतलब बनेगा नहीं। तो ध्यान से इसको देख लेना है कि वर्ब के जो बेस फॉर्म, कुछ हमने बताया कि बी do have जो होते हैं इसका बेस फॉर्म और फर्स्ट फॉर्म अलग होता है। ठीक, तो इसको थोड़ा सा याद कर लेना, क्यों? क्योंकि ये बहुत हेल्प करता है। ठीक, तो हम I hope कि सभी ने नोट कर लिया होगा। ठीक है, अब इसको हम थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं। क्या चीज़, प्रेजेंट की पहचान हो गई होगी। ठीक, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म कहाँ लगता है, सेकेंड फॉर्म कहाँ लगता है, ठीक है, और Tense भी जान गए होंगे। अब मेन चीज़ हमारा है थोड़ा सा वर्ब को थोड़ा सा और ज़्यादा समझ लें। वर्ब को हमने क्या पढ़ा कि वर्ब क्या होता है, शब्द होता है जो एक्शन और स्टेट को दर्शाता है। ठीक, तो जो वर्ब होता है एक्शन और स्टेट को दर्शाता है, तो उसमें दो ही पॉइंट है। वर्ब क्या करेगा, एक्शन या स्टेट दो ही पॉइंट इसमें होगा, ठीक। एक्शन का मतलब वह वाक्य जिससे कार्य हो, स्टेट का मतलब वह वाक्य जिसमें कार्य न हो। दो ही प्रकार के वाक्य ही मिलेंगे आपको बनाने के लिए ट्रांसलेशन में। क्वेश्चन आंसर लिखना है तब भी कुछ ऐसे सेंटेंसेज होंगे जिसमें कार्य हो रहा होगा, कुछ ऐसे सेंटेंसेज होंगे जिसमें कार्य नहीं हो रहा होगा, ठीक है। तो अब हमको ध्यान देना है कि हमको जो कार्य नहीं हो रहा है यानी कि जो स्टेट वाले वर्ब हैं उसको कैसे लिखना है या कैसे समझेंगे। तो ध्यान से देखिएगा, स्टेट वाले जो वर्ब होते हैं ना वो दो ही होते हैं, कौन कौन? बी और हैव। हमने इसीलिए कहा था बाबू कि बी का रूप हैव का रूप याद कर लो। क्यों? क्योंकि ये जो दो ऐसे वर्ब हैं जो क्या करते हैं, स्टेट को भी दर्शाते हैं। स्टेट का मतलब हो गया अवस्था। किसको दर्शाएंगे? अवस्था को दर्शाएंगे, ठीक। तो बी का प्रयोग कहाँ करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। किसी व्यक्ति का गुण बताना हो, किसी वस्तु का गुण बताना हो, किसी का परिचय बताना हो, ठीक है, या लोकेशन बताना हो कि हम दिल्ली में हैं, गोरखपुर में हैं, वासी में हैं, ठीक है, तो क्या करेंगे, बी का रूप लगाएंगे। हैव का रूप कब बताया जाता है, कब लगता है? पजेशन के लिए, सबको पता होगा। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, अधिकार, ठीक। कभी कभी इसका हिंदी आ जाता है पास या रखना, ठीक है। जैसे मेरे पास एक गाय है, मैं एक गाय रखता हूँ, तो उसमें क्या हो जाता है, हैव का यूज करते हैं। अब बारी आती है कि गुण परिचय स्थान कैसे हम जानेंगे। जैसे अगर हम हाई स्कूल की बात करें तो मटिल्डा बहुत ही सुंदर स्त्री थी, ठीक, तो वो उसका क्या हो गया, क्वालिटी हो गया मटिल्डा। और हमको आंसर लिखना है तो Matilda was a very beautiful lady, ठीक। तो ये हो गया क्या चीज, बी का रूप यूज कर दिया हमने। क्यों? क्योंकि हमको उसका गुण बताना था। मटिल्डा पैदा कहाँ हुई थी, तो सबको पता है, जो हाई स्कूल पढ़े हैं या हाई स्कूल में हैं उनको ये पता होगा मटिल्डा पैदा कहाँ हुई थी। Matilda was born in a poor clerk family या Matilda was born in a middle class family. तो Matilda was born in a middle class family. या जो इंटर वाले हैं उनको अगर नहीं समझ में आ रहा हो मैटिल्डा, क्योंकि पता नहीं पहले पढ़े कि नहीं, ठीक है, या लॉकडाउन वाले पास वाले हैं तो उनका भी दिक्कत है बाबू, ठीक है। हाँ, इसमें क्या करना, अब लॉकडाउन में पास हो गए बिना एग्ज़ाम दिए, तो अभी इस बार तो देना ही पड़ेगा, तो इस बार थोड़ा सा एफर्ट ज़्यादा लगना चाहिए ना। तो इसमें हम आपको बता रहे हैं कि अगर हमको नहीं समझ में आ रहा है कि गुण परिचय स्थान कैसे लिखना है, तो ध्यान से इंटर वालों के लिए टाइगर किंग चैप्टर तो याद ही होगा, ठीक है, किंग ऑफ किंग्स, ठीक, बहुत ही बहादुर राजाओं का राजा, महाराजा धीराज, विश्वभुवन सम्राट, the tiger king, ठीक है। तो the tiger king कहाँ का राजा था? Was the king of Pratibandh Puram. कहाँ का राजा था? प्रतिबंध पुरम का राजा था। तो अब गौर करें तो हमने पहले सेंटेंस में गुण क्वालिटी को बताया है, दूसरे सेंटेंस में, ठीक है, उसका परिचय दिया है, इंट्रो कहाँ पैदा हुई, किस घर में पैदा हुई, ठीक। और टाइगर किंग ये हम स्थान बता रहे हैं, प्लेस बता रहे हैं, लोकेशन बता रहे हैं। तो जब गुण परिचय स्थान अभी हमने पास्ट में लिख दिया, अगर हमको प्रेजेंट में लिखना हो तो जैसे हम कह दिए I am a teacher, तो गुण परिचय स्थान में बी का रूप यूज करेंगे। प्रेजेंट में बी का रूप क्या होता है? Is M R, तो आई के साथ एम लगता है, लगा दिया। पास्ट में वाज वर, सिंगुलर के साथ वाज लगता है, लगा दिया, ठीक। प्लूरल होता तो वर लगा देते, यानी कि बहुवचन में वर लग जाता, एक वचन के साथ वाज लगेगा। प्रेजेंट में रहेगा तो ही सी it के साथ इज लगा देंगे, किसी का नाम रहेगा तो इज लगा देंगे, और पास्ट में रहेगा तो मतलब आई रहेगा तो एम, और बहुवचन रहेगा तो आर, और पास्ट में वाज वर लगा देंगे। अब आ जाता है पोजेशन के पास, ठीक है। तो पोजेशन, तो what is possession? अधिकार। अधिकार का मतलब क्या हो गया? बहुत सारे बच्चे इसी में कंफ्यूज कर देते हैं। पोजेशन का मतलब होता है वह चीज़ जो आपके पास पहले से हो, दो हाथ, पैर, नाक, मुंह, ठीक है, अच्छा खासा शरीर। या हमने क्या कहा कि जो चीज़ आपके पास पहले से है या उसे किसी के द्वारा प्राप्त किया गया हो, ठीक है, जो चीज़ पहले से हो या किसी के द्वारा क्या हो जाए, प्राप्त हो जाए। जैसे अब हम पहले के समय में कालिदास के बारे में तो सब लोग सुने होंगे, ठीक है, कि कालिदास जो कालिदास जी जो थे वो शायद मतलब कहानी के आधार पे सबसे पहले क्या थे, वो बहुत बड़े मूर्ख थे, क्योंकि जिस डाली पे बैठे थे वही काट रहे थे, ठीक। और माता काली के आशीर्वाद से वो क्या हो गए, एक महान संस्कृत के विद्वान बन गए, ठीक। जब उनकी पत्नी उन्हें धुतकार देती हैं या धक्का दे देती हैं, जो भी है कहानी कि धक्का देने से वो नीचे माता जी का क्या होता है, मंदिर होता है, काली माँ का मंदिर था, उसमें गिरते हैं और उनका दांत से ही उनका जीभ कट जाता है। जिसके बाद माता जी बड़ा प्रसन्न हो जाते हैं कि वाह, मेरा बड़ा बड़ा भक्त है और <laughs> इसने तो अपनी जीवा ही मुझे दान कर दी। तो माता जी प्रकट होती हैं, बोलो बच्चा क्या चाहिए। तो उनकी पत्नी का नाम था विद्यावत, तो विद विद करते हैं, पूरा बोल नहीं पाते हैं। तो माता जी को लगता है कि इसे विद्या चाहिए, तो कहती हैं जाओ बेटा, तुम्हारे जैसा ज्ञानी कोई नहीं होगा। तो ऐसा तो है नहीं बाबू तू कि तुम हम कह दें कि तुम जाओ जीभ चढ़ा दो माता जी को, ऐसा तो हो नहीं पाएगा कि तुम ज्ञानी बन जाओगे, ठीक। या हमारे पास कोई जड़ी बूटी नहीं है जिसको तुमको पिला दें कि तुमको हेलो पी लो सब आ गया, ठीक। तो ऐसा अब नहीं होगा। अब क्या करना पड़ेगा, बहुत भयंकर मेहनत करनी पड़ेगी, यानी कि घोर मेहनत करो। जैसे पहले के समय में लोग घोर तपस्या करते थे, वैसे अब घोर मेहनत करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत पॉपुलेशन दिन ब दिन बढ़ ही रहा है। तो मेहनत करोगे तभी सफल हो पाओगे, नहीं तो अगर मीडियोकर बन के रह गए, मध्यम वर्ग के बन के रह जाओगे तो कोई मतलब बनेगा नहीं, ठीक। जो कुछ नहीं करता वो बवाल करता है, लेकिन बाबू कुछ नहीं करने के लिए अब तुम शाहरुख खान तो हो नहीं, ठीक, कि कुछ नहीं करोगे कमाल कर जाओगे, ठीक है। तो कोशिश यही करना है, ठीक, कि हमको क्या करना है, मेहनत करना है। तो मेहनत से पढ़ो और मेहनत से आगे बढ़ो, ठीक है। हाँ, तो हमने क्या बता रहा, मैं क्या बता रहा था, पजेशन। पजेशन क्या होता है कि वह चीज़ जो तुम्हारे पास पहले से हो या जिसे कहीं से प्राप्त कर लो, खरीद लो, कुछ भी, ठीक है, जो कहीं से मिल जाए, कोई दे दे, गिफ्ट दे दे, तो क्या हो जाता है, पजेशन हो जाता है। जैसे मैं कहूँ I have a bike, I have a bike, या I had a car, ठीक, he has two cars, ठीक। तो एक वचन के साथ, सिंगुलर के साथ क्या लगता है प्रेजेंट में, हैज लगता है। आई और प्लूरल के साथ हैव लगता है, पास्ट में तो सबके साथ हैड ही लगेगा, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल्स हो गए ठीक, पोजीशन के। तो वर्ब बेसिकली कार्य या अवस्था को दर्शाएगा। तो जो स्टेट वाले वर्ब हैं वो क्या होते हैं, बी और हैव, दो ही वर्ब होते हैं जो स्टेट को रेफर करते हैं। और भी जो वर्ब हैं वो हमारे यहाँ यूज में है नहीं, जो मेन है हमने उसको बता दिया, जो आपको क्वेश्चन आंसर लिखने में हेल्प करेंगे। ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है बाबू, ठीक है। जैसे कैरेक्टर स्केच लिखना हो, ग्रिफिन मतलब जो भी है, हाई स्कूल वालों थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे कि जिनको भी कैरेक्टर स्केच लिखना होगा, ठीक है, तो क्वेश्चन आंसर वाले वीडियो में मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा उसको। लेकिन उसके लिए आपको कम से कम ये आइडिया होना चाहिए कि अगर हमको किसी का गुण लिखना हो, किसी का क्वालिटी लिखना होगा तो क्या करें, वर्ब कौन सा वर्ब यूज़ करें। किसी की आइडेंटिटी लिखनी हो तो कौन सा वर्ब यूज़ करें, लोकेशन लिखना हो तो कौन सा वर्ब यूज़ करें, पोजीशन लिखना हो तो कौन सा वर्ब यूज़ करें, ठीक है। तो हमको तो लगता है कि अब चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो स्टेट वाले जो भी वर्ब हैं वो क्या है, बी और हैव, आपको इतने में काम चल जाएगा आपका, ठीक। अब हम आगे बढ़ते हैं एक्शन वाले वर्ब की तरफ, ठीक है। हमने कहा था पहले भी कि ये वीडियो हम बहुत ही सोच समझ के बना रहे हैं, क्योंकि मैं ये केवल ऑफलाइन वाले बच्चों को बताता था, लेकिन आप लोगों का पेपर नज़दीक है, थोड़ा जल्दी हो रहा है, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज भी हैं, तो हमने कहा चलो यार कुछ बच्चों का भला हो जाएगा, ठीक है। <laughs> तो अब हम पढ़ेंगे एक्शन वाले वर्ब, ठीक। कौन से वर्ब? एक्शन वाले वर्ब। एक्शन वाले वर्ब क्या है? तो हमने वो स्टेट वाले वर्ब तो क्लियर हो गए, बी और है। तो एक्शन वाले वर्ब क्या है? एक्शन वाले वर्ब तो बहुत सारे हैं। तो अब उसको हम कैसे कैटेगराइज करेंगे, कैसे समझेंगे कि क्या हमको लिखना है क्या नहीं लिखना है, इसमें तो बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग लग जाएगा। बहुत सारे रूल पढ़े होगे, बवाल रूल पढ़े होगे, कंफ्यूज हो गए होगे, ठीक है। रूल तो बहुत सारा पढ़े होगे कि फलाना ढिमकाना वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, जैसे ES, ING, पता नहीं क्या क्या, has, have, do, does, did, ठीक है, बहुत सारे रूल पढ़े होगे और कक्षा 6 से ही पढ़ते आ रहे हो। लेकिन फिर भी अभी अगर कोई मतलब पैराग्राफ वाला जो ट्रांसलेशन आ जाता है ना, उसी में भुस हो जाओगे, गारंटी है। बहुत सारे बच्चे भुस हो जाते हैं कि इसमें कौन सा tense हम यूज़ करें, प्रेजेंट का यूज़ करें, पास्ट का यूज़ करें, कंटिन्यूअस है, परफेक्ट है, परफेक्ट कंटिन्यूअस है, ट्रांसलेशन को पहचान नहीं पाते हैं बच्चे। और ये ध्यान से देख लीजिएगा, एक मिनट इसको देखने में आपका वो सारा कन्फ्यूज़न क्या हो जाएगा, दूर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें हमको क्या करना है कि एक्शन में जो एक्शन होते हैं ना, बेसिकली तो ये टाइप का होता है। एक्शन जो होता है it can be incomplete और it can be complete. या तो कोई कार्य है तो हम कह दें अधूरा है, जैसे अभी I am teaching तो अभी इनकम्प्लीट है, काम चल रहा है ना, वो प्रोसेस में है। इनकम्प्लीट को एक और नाम से जान सकते हैं हम, क्या चीज़, प्रोसेस, जारी, इनकम्प्लीट, कंटिन्यू, ठीक है। इसको हम क्या कह सकते हैं, कंटिन्यू भी बोलते सकते हैं, ठीक, और इसको हम क्या कहते हैं, कंटिन्यूअस tense बोलते हैं। यानी कि जो कार्य इनकम्प्लीट हो या प्रोसेस में हो, प्रोसेस माने जारी हो, अपूर्ण हो, अधूरा हो, जो पूरा न हो, उसको हम क्या कहते हैं, कंटिन्यूअस tense बोलते हैं। ठीक, और जो काम कंप्लीट हो, पूर्ण हो, पूरा हो, उसको हम कौन सा tense बोलेंगे, परफेक्ट tense बोलेंगे। ठीक, तो अब कहेंगे बच्चे दुइयर तो tense हुआ कंटिन्यूअस परफेक्ट, तो बाकी दोनों कहाँ चला गया? बाबू बाकी दोनों यहीं छिपा है। अगर कार्य कंप्लीट है तो परफेक्ट, इनकम्प्लीट है तो कंटिन्यूअस। कोई ऐसा काम है जो तुम कंफ्यूज हो कि ये इनकम्प्लीट में आएगा या कंप्लीट में आएगा, तो जब कंफ्यूज रहोगे, ठीक है, जैसे कोई काम जो हो रेगुलर हो रहा हो, तो अब वो रेगुलर हो रहा है तो वो नहीं इनकम्प्लीट में आएगा ना कंप्लीट में आएगा, कहेंगे डेली होता रहेगा। ठीक है, किसी की आदत है तो बाबू जब वो आदत है तो बार बार वो चीज़ें करेगा, तो वो कंप्लीट भी नहीं होगा, इनकम्प्लीट भी नहीं होगा। कोई काम फ्रिक्वेंट होता है, फ्रिक्वेंट का मतलब होता है अक्सर, ठीक है, फ्रिक्वेंट का क्या मतलब हो गया, अक्सर। जैसे स्कूल जाते हैं बहुत डेली तो थोड़ी ना जाते हो, कहियो कहियो छुट्टियों मार देते होगे, सर दर्द कर रहा है, बुखार है, टीचर नहीं आएंगे, तो ऐसे कार्यों को हम क्या कहते हैं, इनडेफिनिट tense बोलते हैं। ठीक, तो अगर वो काम प्रेजेंट में हो रहा तो प्रेजेंट इंडेफिनिट, पास्ट में होता था तो पास्ट इंडेफिनिट। अब समझ में आ गया कि जो काम इनकम्प्लीट होगा उसे कंटिन्यूअस tense बोलेंगे, जो कंप्लीट होगा उसे परफेक्ट, और जो ये दोनों नहीं होगा उसको इंडेफिनिट, और जिसमें ये दोनों हो, मतलब कोई ऐसा कार्य जिसमें कंप्लीट और प्लस इनकम्प्लीट क्या हो, कंप्लीट प्लस इनकम्प्लीट दोनों कार्य हों, तो उसे हम कहते हैं, मतलब कुछ भाग, कोई काम है उसका कुछ भाग कंप्लीट है और कुछ भाग क्या है, इनकम्प्लीट है, तो ऐसे सेंटेंस को हम क्या कहते हैं, परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो ये तो हो गया पहचान। अब हम कैसे जानेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, प्रेजेंट परफेक्ट है, या past indefinite, past continuous, past perfect. ठीक है, तो ध्यान से, अगर कोई काम कंप्लीट है और लास्ट में है, है, हूँ, हो आ गया तो प्रेजेंट परफेक्ट। कोई काम इनकम्प्लीट है, लास्ट में है, है, हूँ, हो आ गया तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस। अगर आपको क्वेश्चन आंसर लिखना है तो बाबू उसकी जरूरतें नहीं है। क्वेश्चन अगर पास्ट में है, आंसर हमको पास्ट में ही लिखना है तो पास्ट में ही रेलते चले जाओ। तो चाहे पास्ट इंडेफिनिट, पास्ट कंटिन्यूअस, तो डिपेंड करता है कि किस tense में तुमको लिखना है। तो ध्यान से देखना, कंटिन्यूअस tense में हम क्या करते हैं, कंटिन्यूटी को दर्शाने के लिए वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ देते हैं। परफेक्ट tense में क्या करते हैं, वर्ब का थर्ड फॉर्म लिख देते हैं। और इंडेफिनिट में, तो अगर इंडेफिनिट में प्रेजेंट है तो क्या करेंगे, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और पास्ट है तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म, ठीक, ये ध्यान में रखना है। अब इसमें जो प्रेजेंट Tense है, प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट को अगर आपको जानना है तो उसका पूरा डिटेल वाला वीडियो हम डाल चुके हैं पहले से ही, ठीक। थोड़ा सा शोर शराबा है तो उसको थोड़ा सा क्लियर आपको समझ में आ जाएगा, थोड़ा सा दिक्कत होगी। अब हम इसको, ठीक है, हमको लगता है कि ये हो गया चीज़, ठीक, समझ में आ गया होगा आपको। कंप्लीट तो परफेक्ट Tense, इनकम्प्लीट तो कंटिन्यूअस Tense. कंप्लीट है, परफेक्ट Tense है तो उसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाएंगे, इनकम्प्लीट है तो कंटिन्यूअस Tense है, उसमें वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ देंगे। अगर कंप्लीट और इनकम्प्लीट दोनों नहीं है, मतलब कोई काम रेगुलर होता है, रेगुलर माने प्रतिदिन या रोज, ठीक है, हर दिन, हैबिट माने आदत है किसी की, ठीक है, या फ्रिक्वेंट का मतलब हो गया अक्सर। तो अगर कोई काम रेगुलर होता हो, आदत हो किसी की या अक्सर होता हो तो उसे हम इंडेफिनिट में रखते हैं। प्रेजेंट में फर्स्ट फॉर्म लगता है, पास्ट में सेकेंड फॉर्म लगता है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट अब हम थोड़ा सा पढ़ेंगे, ठीक है। और पर जो काम कंप्लीट और इनकम्प्लीट दोनों होता है उसको हम क्या कहते हैं, परफेक्ट कंटिन्यूअस। परफेक्ट कंटिन्यूअस में क्या आएगा, हैज बीन, have been और हैड बीन। अब भाई दोनों हम जानते हैं फर्स्ट फॉर्म है तो प्रेजेंट में लगता होगा, अब भाई पास्ट में है, सेकेंड फॉर्म है तो पास्ट में, यानी कि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। इसके बाद क्या करेंगे, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगा देंगे। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में हैज बीन प्लस वर्ब का first form ING, have been plus verb के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में क्या करेंगे, हैड बीन प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ देते हैं, ठीक। तो ये हो गया क्लियर, ठीक है। तो हमको तो लगता है अब हो गया, ठीक। अब इसको आगे थोड़ा सा हम बढ़ जाते हैं। तो ये चीज़ें ध्यान में रखिएगा, कंप्लीट है तो परफेक्ट, इनकम्प्लीट है तो कंटिन्यूअस, कंप्लीट और इनकम्प्लीट दोनों नहीं है तो इंडेफिनिट, ठीक है। अब थोड़ा सा हम चार्ट टाइप में बना दें जिससे वो क्लियर हो जाए आपको कि किस में कौन सा यूज़ करना है, हेल्पिंग वर्ब से रिलेटेड, ठीक है। तो अब थोड़ा सा हम समझा दें कि ये जो प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब होता है इसके बारे में थोड़ा वीडियो हम बना देंगे, ठीक है, या बना देंगे क्या बना दें, नहीं थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। ये वर्ब बाबू वर्ब के टाइप्स, अब हमको पढ़ना है tense, तो चूंकि वर्ब की परिभाषा हम बता चुके हैं, वह एक वर्ब क्या होता है, एक शब्द होता है जो कार्य और अवस्था को दर्शाता है। तो वर्ब के अगर हम टाइप्स की बात करें तो अलग अलग टाइप्स होंगे। तो यहाँ पे हम अगर इसको समझ जाएं कि tense के आधार पे हम क्या कर सकते हैं, वर्ब को दो कैटेगरी में बांट सकते हैं। एक तो ऑक्सिलरी वर्ब, क्या करेंगे, ऑक्सिलरी वर्ब, और दूसरा मेन वर्ब, क्या होगा, मेन वर्ब। ठीक, ऑक्सिलरी वर्ब को एक नाम से और जानते हैं हम, कौन सा नाम है, वो है हेल्पिंग वर्ब, सहायक क्रिया। ऑक्सिलरी वर्ब को क्या बोलते हैं, सहायक क्रिया। ठीक है, बड़ा बड़ा लिख रहे हैं ताकि कोई ना कहे सर जी हमके ना लौकत रहल है। अब बाबू ना लौकत रहल है, जूम करके देख लो। ठीक, मेन वर्ब का मतलब हो गया मुख्य क्रिया, सहायक वर्ब हाँ लिख सकते हैं हिंदी में। ठीक है, मुख्य वर्ब, मेन वर्ब को मुख्य वर्ब भी बोल दें। ठीक है, ये हो गया। तो अब ये हमको जानना है कि ये जो ऑक्सिलरी वर्ब होते हैं ये दो टाइप के होते हैं। इसमें क्या होता है, दो टाइप होता है, थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा। इसमें एक हो गया प्राइमरी ऑक्सिलरी और एक होता है मॉडल ऑक्सिलरी। ठीक, इसको ऑक्सिलरीज कहते हैं, प्राइमरी ऑक्सिलरीज और मॉडल ऑक्सिलरीज। अब ये दिक्कत है कि इसमें कितने होते हैं प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब, बहुत तीन टाइप के होते हैं। कौन कौन, बी, तीन ही हुई करते हैं, दो, दूसरा क्या है, डू, तो इसको क्रम से लिख दें, do, B और थर्ड है have. Models के जो होते हैं ये तो बहुत सारे हैं, can, will, shall, may, must, could, नहीं दिख रहा है, मे, अब could, would, should, must, ETC, अभी और भी हैं। ठीक है, तो ETC कर दिए, हो गया, मस्ट, वुड, should. ठीक, प्रॉब्लम ये है कि ये प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब भी क्या करेगा, हेल्पिंग वर्ब का काम करेगा, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब भी हेल्पिंग वर्ब का काम करेगा। तो ये कहाँ यूज़ करेंगे, ये कहाँ यूज़ करेंगे, तो ध्यान से देखना है बाबू। प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब का जो हेल्प होता है वो tense में हेल्पिंग वर्ब का काम करता है, हमको यह पढ़ना था। तो फोकस हमारा किस पे होगा, प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब पे। हमने कहा था ना ऐसा वीडियो मिलेगा नहीं, बवाल है, ठीक। और दूसरा है मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब, ठीक। मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब क्या शो करता है, ये कहाँ हेल्पिंग वर्ब का काम करेगा, जहाँ पे हम प्रोबेबिलिटी शो कराएं, प्रोबेबिलिटी या पॉसिबिलिटी या इंटेंशन। इंटेंशन को हिंदी में कहते हैं इरादा। प्रोबेबिलिटी और पॉसिबिलिटी का मतलब होता है, प्रोबेबिलिटी माने संभावना और पॉसिबिलिटी माने लगभग या संभावना। इन दोनों का मतलब क्या कह सकते हैं, एक ही नाम दे दें, संभावना या लगभग, ठीक। अब जो है मेन चीज़ तो हमारा फोकस तो होना चाहिए प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब पे। क्यों? क्योंकि हमको पढ़ना है tense, ठीक। तो अगर हमको tense में हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करना है तो हम किसका यूज़ करेंगे, डू का, बी का और हैव का। डू का किस tense में यूज होगा बाबू, तो ये होता है इंडेफिनिट tense में। किस tense में, इंडेफिनिट में। बी का यूज कहाँ होता है, कंटिन्यूअस में, और हैव का यूज परफेक्ट में, ठीक है। तो ध्यान से, अगर हम कहें प्रेजेंट इंडेफिनिट में क्या हेल्पिंग वर्ब लगेगा, तो डू का फर्स्ट फॉर्म बोल दोगे। क्यों? क्योंकि प्रेजेंट में फर्स्ट फॉर्म लगता है, पास्ट में सेकंड फॉर्म लगता है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस में बी का फर्स्ट फॉर्म बोल देना, पास्ट कंटिन्यूअस में बी का सेकंड फॉर्म बोल देना, प्रेजेंट परफेक्ट में बी का हैव का फर्स्ट फॉर्म और पास्ट परफेक्ट में हैव का सेकेंड फॉर्म। ये हेल्पिंग वर्ब का काम करेगा। उसके बाद इंडेफिनिट में, कंटिन्यूअस में मेन वर्ब जो भी होते हैं वो आपको पता ही है, ठीक। कुछ चीज़ें हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट हैं जो बता दे रहे हैं, जैसे do, does और डिड के बाद, ठीक है, हमेशा क्या यूज होता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज होता है, चाहे कोई भी tense हो। तो अगर आपने सेंटेंस में do does did use किया है तो उसके बाद क्या यूज करेंगे, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो सेंटेंस गलत हो गया, ठीक। दूसरा चीज, अगर हैज, have और हैड का प्रयोग हमने क्या किया है, हेल्पिंग वर्ब के रूप में किया है, ठीक, अगर हैज have का प्रयोग हमने किस रूप में किया है, हेल्पिंग वर्ब के रूप में। किसके रूप में? हेल्पिंग वर्ब के रूप में। तो इसके बाद क्या आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, ये ध्यान में रखना है। तो प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब किसमें हेल्पिंग वर्ब का काम करता है, tense में। इसमें क्या क्या आते हैं, do, B और have. Modal auxiliary verb का प्रयोग कब करते हैं हेल्पिंग वर्ब के रूप में, जब हमको प्रोबेबिलिटी शो करना हो, जैसे बारिश हो सकती है, मैं तुम्हें पढ़ा सकता हूँ, मैं ये काम कर सकता हूँ, वह ये कर सकता है। तो जब हमको पॉसिबिलिटी, लगभग या संभावना प्रकट करना होता है तो हम किसका प्रयोग करते हैं, मॉडल्स का प्रयोग करते हैं। जैसे कैन हो गया, विल हो गया, शैल हो गया, मे हो गया, वुड हो गया, शुड हो गया, मस्ट हो गया, माइट हो गया, ठीक है। ये सब का प्रयोग कब करते हैं हम, प्रोबेबिलिटी, पॉसिबिलिटी, इंटेंशन शो करने के लिए करते हैं। अब बाबू आ जाते हैं मेन वर्ब में। मेन वर्ब भी दो टाइप का होता है, एक होता है ट्रांजिटिव, एक होता है इनट्रांजिटिव। तो ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव वर्ब का मतलब होता है जिसमें ऑब्जेक्ट हो, और इंट्रांजिटिव वर्ब का मतलब जिसमें ऑब्जेक्ट न हो। ठीक, बस हो गया हमारा। ठीक, तो ध्यान से देखना है कि ऑक्सिलरी वर्ब क्या हो गया, दो टाइप का, प्राइमरी ऑक्सिलरी और मॉडल ऑक्सिलरीज। ठीक, तो प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब में do, we और हैव, ये किसमें हेल्पिंग वर्ब का काम करते हैं, tense में। जो ऑक्सिलरीज वर्ब होते हैं वो हेल्पिंग वर्ब का काम करता है। प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब tense में और modal auxiliary verb probability, possibility और इंटेंशन शो कराने के लिए ही यूज किए जाते हैं। जो मेन वर्ब होते हैं वो भी दो टाइप के होते हैं, कौन कौन, ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब। ट्रांजिटिव वर्ब का मतलब होता है जिसमें ऑब्जेक्ट हो, ठीक है, यानी कि कोई ऐसा वर्ब जिसमें ऑब्जेक्ट हो, अगर उसमें ऑब्जेक्ट नहीं लिखेंगे तो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो ट्रांजिटिव वर्ब था। और इंट्रांजिटिव वर्ब में क्या होता है, इसमें ऑब्जेक्ट नहीं होता है। तो अगर इंट्रांजिटिव वर्ब के साथ अगर हमने ऑब्जेक्ट लिख दिया तो वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसमें ऑब्जेक्ट होता ही नहीं है। तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी है कि ट्रांजिटिव वर्ब, इंट्रांजिटिव वर्ब क्या होते हैं। ट्रांजिटिव वर्ब का मतलब जिसमें ऑब्जेक्ट हो और इंट्रांजिटिव वर्ब का मतलब जिसमें ऑब्जेक्ट न हो। ठीक, तो ये है हमारा tense का हमको लगता है बेसिक स्ट्रक्चर। और tense मतलब ये जो वीडियो है थोड़ा सा बड़ा हो जा रहा है, ठीक, तो अब हमको लगता है हमको यहीं पे क्लोज कर देना चाहिए। हमने जो पिछली वीडियो में नहीं बताया था वो भी यहाँ पे चीज़ें क्लियर हैं, और जिसको tense के बारे में थोड़ा सा और आगे पढ़ना है, आगे कुछ पढ़ना हो तो बाबू कमेंट कर दो। जो भी tense पढ़ना हो, जो भी टॉपिक पढ़ना हो, UP Board में 2023 के जितने भी बोर्ड वाले बच्चे हैं थोड़ा गौर करें, वीडियो देख लें। और अगर किसी भी प्रकार का कन्फ्यूज़न हो, किसी भी टॉपिक को लेकर के कन्फ्यूज़न हो, आपको लग रहा हो कि हमको ये चीज़ें नहीं आ रही, हमको ये चीज़ें आ रही हैं, इस चीज़ पे हमको थोड़ा सा और फोकस करना है, इस चीज़ को हमको थोड़ा सा और जानकारी चाहिए, तो बेझिझक बिना संकोच के क्या कीजिए, कमेंट कीजिए, तो हम हो सकेगा उस पर वीडियो बनाएं। ठीक, भरसक प्रयास किया जाएगा बाबू कि तुम्हारी मदद की जाए। ठीक।